दोस्तों नमस्कार, परीक्षा अब नज़दीक आ गया है, आप सबकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो आज उसी कड़ी में एक वीडियो हम लेके आए हैं। इस वीडियो में हम देखेंगे करंट अफेयर का लगभग 50 क्वेश्चन इसमें होगा। इस 50 क्वेश्चन में आपको बहुत पता भी होगा, कुछ चीज़ें नहीं पता होगी। जो पता होगा उसको हम revision कर लीजिएगा, जो नहीं पता होगा उसको सीख लीजिएगा। और देखिए ज़्यादा टेंशन नहीं लेना, जो आपको नहीं पता होगा ना, मान के चलिएगा वो एग्जाम में नहीं आएगा। बस यही कॉन्फिडेंस आपको परीक्षा में चाहिए। बीपीएससी नॉलेज का परीक्षा नहीं है, आपके कॉन्फिडेंस का परीक्षा है। तो आप कितना कॉन्फिडेंट कॉन्फिडेंट है अपने लाइफ में, ये ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला प्रश्न क्या है। पहला है कि रेलवे सुरक्षा बल के अड़तीसवें स्थापना दिवस की बात कर रही है, किस पत्रिका को लॉन्च किया गया है? ये पत्रिका है रेल सैनिक। आप याद रखेंगे, ये प्रश्न पूछा जा सकता है। यहाँ पे भी पूछा जा सकता है कि कौन सा पत्रिका लॉन्च किया गया है और कौन सा स्थापना दिवस है, तो अड़तीसवां है। और इसमें हिंदी, इंग्लिश और एक्सप्लेनेशन सब कुछ है। हम पीडीएफ इसका टेलीग्राम ग्रुप में दे देंगे, आपको पढ़ना होगा वहाँ पे डिटेल में इसको पढ़ लीजिएगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। स्किल ऐप लॉन्च किया गया है, यह किस क्षेत्र से संबंधित है? आपसे एग्जाम में पूछ सकता है स्किल ऐप किस से रिलेटेड है, ऐसा ही प्रश्न मिल सकता है यहाँ पे। तो लेदर से रिलेटेड है, चमड़ा से, आप इसको याद रखेंगे। ठीक है, बाकी आपको डिटेल में यहाँ पे पढ़ना हो तो यहाँ पे डिटेल में लिखा हुआ है, आप पढ़ लेंगे। एक प्रश्न है कि हाल ही में ब्रेल संस <clears throat> ब्रेल संस्करण में प्रकाशित हेमकोश शब्दकोश किस भाषा से लिया गया है? तो यह लिया गया आपको असमिया से। ठीक है, ये उतना इम्पोर्टेंट है नहीं, फिर भी आप देख लेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। केंद्र सरकार द्वारा पहली बार तैरती हुई तैरती फोटो प्रदर्शनी कहाँ आयोजित किया गया है, या किस झील की बात हो रही है, कहाँ पे इसको प्रदर्शित किया गया है? यह लोकटक झील। लोकटक झील कहाँ पे है? मणिपुर में है, ये भी पूछा जा सकता है। और मणिपुर में आप केलम जाओ नेशनल पार्क है, ये भी एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न है, किसने सीएसआर और स्थिरता में उत्कृष्टता के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार जीता है? सीएसआर में कौन अवार्ड जीता है? इसका आंसर हो जाएगा एनएमडीसी। और एनएमडीसी की हम बात करें, नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन। ठीक है, इसका अगर एक्सप्लेनेशन आपको देखना है, डिटेल में यहाँ पे लिखा हुआ है, पढ़ लेंगे। हालांकि वन लाइनर फैक्ट ही पूछेगा तो एक्सप्लेनेशन की ज़्यादा ज़रूरत है नहीं, लेकिन कहीं कहीं अगर आपको लगे तो पढ़ लीजिएगा। हम इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में डाल देंगे। निम्नलिखित में से किसने रा, किसने राष्ट्रीय ऊर्जा नेता पुरस्कार 2022 जीता है? ये आपका आर आई एन एल।
ठीक है, आर एन आई एल जो राष्ट्रीय नेता ऊर्जा नेता पुरस्कार 2022 का जीता है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस किसे हाल ही में महारत्न कंपनी का दर्जा दिया गया है? ये तो सबको पता ही होगा, कई बार बताया गया है, आर ई सी है। और इसके पहले अगर था पी एफ सी था, और अभी जो बना है आर ई सी कंपनी बना है। चलिए, बिहार का पहला हंड्रेड प्रतिशत सौ प्रतिशत डिजिटल बैंकिंग वाला जिला कौन बना है? तो यह जिला बना है आपको जहानाबाद। जहानाबाद जिला बना है, ऑप्शन में नहीं है, इसका ऑप्शन हो जाएगा ई। ठीक है, जहानाबाद जिला बना है ग्यारह अक्टूबर 2022 को। अच्छा, वही वही सवाल है, उसके उसी का एक्सप्लेनेशन है। चलिए, निपुण बिहार मिशन का उद्देश्य राज्य के सभी प्राथमिक विद्यालयों के छात्रों को किस कक्षा तक सभी आवश्यक बुनियादी कौशल प्रदान करना है? मतलब किस कक्षा तक की बात हो रही है। निपुण बिहार मिशन जो इनिशिएटिव है, इसमें कहा गया है कि हम तीसरे कक्षा तक के बच्चों को सभी आवश्यक बुनियादी जो कौशल होता है उनको हम प्रदान करेंगे। ठीक है, तो निपुण बिहार मिशन थर्ड क्लास तक के बच्चों को टारगेट करता है, आपसे यही पूछा जा सकता है। केसरिया स्तूप बहुत इंपॉर्टेंट है, बिहार के किस जिले में है? आपने पढ़ा होगा बिहार हिस्ट्री, तो वहाँ पे आपको केसरिया मिला होगा। या पूर्वी चंपारण में है, पूर्वी चंपारण का डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर है मोतिहारी, यहीं पे गांधी जी जाते हैं चंपारण सत्याग्रह में, यहीं पे उनको गिरफ्तार किया जाएगा वगैरह वगैरह जो घटना सलाई के नेतृत्व में जो कमेटी बनता है, सारा घटना मोतिहारी की होती है। ठीक है, तो ये मोतिहारी में और सबसे ऊंचा भी इसको मतलब केसरिया स्तूप बिहार के आ, मतलब मोतिहारी में है और विश्व का सबसे ऊंचा स्तूप है। आप इसको याद रखेंगे, इसका तो आप एक्सप्लेनेशन डिटेल में पढ़ ही लेंगे, ये बहुत ज़रूरी है, भगवान बुद्ध के बारे में रिलेटेड है। और ये है केसरिया स्तूप। ठीक है, आपका बिहार स्पेशल भी कवर होगा यहाँ से और करंट भी कवर होगा, तो इसको आप डिटेल में पढ़ लेंगे, ज़रूरी है। ठीक है, हाल ही में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार के किस जिले में राजकीय दंत चिकित्सक मतलब डेंटल हॉस्पिटल बनवा रहे हैं, कहाँ पे बन रहा है? तो ज़्यादातर जो नीतीश कुमार का प्रोजेक्ट जाता है नालंदा में जाता है, और मोदी जी का प्रोजेक्ट जो होता है गुजरात में जाता है। ठीक है, the first phase of Har Ghar Ganga will be implemented in Bihar with a total outlay of how much amount. Amount की बात कर रहा है कि हर घर गंगा जल का पहला जो चरण हुआ था उसमें कितनी राशि दिया गया है, ये होगा चार हज़ार करोड़। याद रखेंगे, पूछा जा सकता है, ये सब हर हर घर गंगा जल और नल जल, हर घर नल नल का जल, ये सब बड़ा योजना अभी फेमस है। इससे प्रश्न पूछा जा सकता है कितना अमाउंट किसमें लग रहा है। तो फर्स्ट जो फेज होगा उसमें चार हज़ार करोड़ रुपया लगेगा हर घर गंगा जल में, ठीक है। अब हर घर गंगा जल के बारे में आप डिटेल में यहाँ पे थोड़ा सा पढ़ लेंगे। यहाँ पे राजगीर, गया और बोध गया तीन जो डिस्ट्रिक्ट है इनको याद रखेंगे, एग्जाम में पूछा जा सकता है, स्पेशली तीन को यहाँ पे हिट किया गया है। चलिए, बिहार उद्योग विभाग ने पहली बार औद्योगिक विकास की रैंकिंग जारी की, बहुत इंपॉर्टेंट है, पहली बार हो रहा है, बिहार का है, ठीक है। तो इसमें कौन सा जिला शीर्ष पे, टॉप पे कौन सा रहा है? टॉप पे रहा है सीवान। देखिए ज़्यादातर लोग इसमें पटना आंसर मारेंगे, लेकिन पटना नहीं है, इसका टॉप पे रहा है सीवान। मतलब इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट में अगर हम बात करें बिहार का सीवान जिला टॉप पे रहा है, और यह जो रैंकिंग आया है ना पहली बार आया है, तो ये भी पूछा जा सकता है, यह जो रैंकिंग आया है इंडस्ट्री मिनिस्ट्री के तहत, डिपार्टमेंट के तहत, तो कौन रैंकिंग है, पहला है, दूसरा है, तीसरा है, जो भी है, तो पहला है, याद रखेंगे। हाल ही में बिहार बाल श्रम आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? देखिए इस टाइप का प्रश्न बनता है, कुछ कमीशन, माइनॉरिटी कमीशन हो, बाल श्रम कमीशन हो या वुमेन कमीशन हो, ये सब पे प्रश्न हमेशा एक दो देखेंगे मिल जाता है आपको एग्जाम में। तो इसके चक्रपाणि हिमांशु, ठीक है, चक्रपाणि हिमांशु बाल बिहार बाल श्रम आयोग के हैं। ये बिहार वाला की बात हो रही है, नेशनल की बात नहीं हो रही है। आगे देखते हैं, बिहार सरकार ने सबसे पिछड़ा वर्ग के लिए एक आयोग का गठन किया है। इस आयोग के अध्यक्ष कौन होंगे? इसके होंगे नवीन चंद्र आर्य, ठीक है, ये जदयू के नेता है नवीन चंद्र आर्य। यहाँ पे पढ़ सकते हैं आप क्या है कैसे हैं, अति पिछड़ा वर्ग आयोग। तो बच्चों वाला जो आयोग था उसके कौन थे? चक्रपाणि हिमांशु, और जो पिछड़ा आयोग है उसके नवीन चंद्र आर्य, ठीक है। किस देश ने दुनिया की सबसे लंबी यात्री ट्रेन शुरू की है? स्विट्जरलैंड शुरू किया है। ये लगभग सौ कोच है इस ट्रेन में और बहुत लंबा है, तो इसमें ज़्यादा डिटेल पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बस स्विट्जरलैंड स्विट्जरलैंड ऐसा काम किया है, बस यही याद रखेंगे आप, ठीक है। किस राज्य ने भारतीय सेना के दक्षिणी पश्चिम कमान ने एकीकृत अग्निशक्ति अभ्यास शत्रुनाश आयोजित किया? इसका आंसर हो जाएगा आपको राजस्थान। राजस्थान होगा इसका आंसर, ये होगा, कहीं दिया होगा इधर ही, देखिए राजस्थान है, सॉरी रेगिस्तान है, राजस्थान होगा इसका आंसर, ठीक है। तो आप ये भी याद रखेंगे कि शत्रुनाश राजस्थान, बस दो ही चीज़ आप याद रखेंगे ना, आपका यहाँ से क्वेश्चन बन जाएगा। ज़्यादा लंबा चौड़ा चीज़ मत याद करिए, अगर दो तीन लाइन में क्वेश्चन लिखा है ना तो उसका कीवर्ड आप देख लीजिए क्या पूछ रहा है, उसका आंसर क्या होगा, बस यही सब याद करिए, ठीक है। अभी टाइम कम है तो पढ़ने का तरीका भी ना थोड़ा सा एकदम फास्ट रखिए। डायमंड लीग ट्रॉफी जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? डायमंड लीग कौन बनते हैं? नीरज चोपड़ा। नीरज चोपड़ा के बारे में थोड़ा सा डिटेल में पढ़ लेंगे। सात अगस्त को ये भाला फेंकते हैं, तो इस दिन को भाला फेंक दिवस, जेवलिन थ्रो डे मनाते हैं इसको, ठीक है। और डायमंड लीग में अभी इनको चुना गया है, यहाँ पे इनके बारे में पूरा डिटेल में लिखा गया है, ठीक है, आप इसको पढ़ लेंगे। विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? ये बनी है विनेश फोगट। दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कुश्ती में बनी है विनेश फोगट। चलिए, स्वस्थ व्यंजन प्रतियोगिता किस राज्य में आयोजित की गई है? ऐसा होना चाहिए चैंपियनशिप, कम से कम कुछ नहीं होगा तो अच्छा खाने को तो मिलेगा, है ना। स्वस्थ हेल्दी रेसिपी कंपटीशन कहाँ पे हो रहा है? ये हो रहा है आपको मणिपुर में, ठीक है। India first lithium cell manufacturing plant has been set up in which state? मतलब लिथियम सेल कहाँ, किस राज्य में लग रहा है? ये लग रहा है आंध्र प्रदेश में। ये पहला है, इसीलिए बहुत इम्पोर्टेंट है, आप याद रखेंगे। और अभी भारत सरकार का पूरा फोकस देखेंगे तो इलेक्ट्रिक व्हीकल पे हो रहा है, क्योंकि आने वाला दिन इलेक्ट्रिक का ही है और बहुत अच्छा भी है। आप इलेक्ट्रिक कार वगैरह जो आया है मार्केट में काफ़ी अच्छा है, देखने में लुक भी बहुत बढ़िया है और पोल्यूशन भी नहीं है उसमें, ठीक है। चलिए, ई बाल निदान पोर्टल किसके द्वारा शुरू किया गया है? ई बाल निदान, ई इसका आंसर हो जाएगा N C P C R। देखिए N C P C R बच्चों के रिगार्डिंग जो भी केयर होती है, जैसे पॉक्सो वगैरह देखना हो, चाहे बाल निदान पोर्टल हो, बच्चों के रिगार्डिंग जितने भी चीज़ें बनाई जाती हैं उनमें आप एन सी पी सी आर का रोल देखेंगे। एन सी पी सी आर क्या है? यह आपका national commission for protection of child right, ठीक है। यही बच्चों के बारे में जितनी भी पॉक्सो वगैरह आप पढ़ेंगे, चाहे ई बाल निदान पोर्टल, चाहे बच्चों के रिगार्डिंग कोई भी पोर्टल वगैरह आएगा, ऐप लॉन्च आएगा, कोई भी वेबसाइट आएगा, तो वहाँ पे इनको जोड़ दिया जाता है, ठीक है। तो बच्चों का रोल N C P C R से होता है। आप एग्जाम में ऐसा ऑप्शन आए तो टिक मार देंगे, नहीं पता हो तो पता हो तब तो कोई बात ही नहीं है। चलिए, बहुत लंबा इसका एक्सप्लेनेशन दिया है, मन करे तो पढ़ लीजिएगा। विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है, किस दिन मनाया जाता है? 16 सितंबर को मनाया जाता है। और 16 सितंबर को आप देखेंगे एक मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल इसी से रिलेटेड है, 1987 में इसको साइन किया गया था, 16 सितंबर उन्नीस सौ सत्ताईस को, सतासी को। इसीलिए ओजोन डे के बारे में, ओजोन, ओजोन डे हम इसी दिन मनाते हैं। तो आपसे भी पूछा जा सकता है कि ओजोन डे किस दिन मनाते हैं और मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है, ये भी पूछा जा सकता है। तो याद रखेंगे ओजोन लेयर, ठीक है।
थीम की बात करें, विश्व ओजोन डे के थीम की बात करें, Montreal protocol at the rate thirty five, पृथ्वी पर जीवन की रक्षा के लिए वैश्विक सहयोग। ठीक है, निम्नलिखित में से किस पत्रिका को राजभाषा कृति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ये हो जाएगा विज्ञान प्रगति। विज्ञान प्रगति एक पतला मैगजीन आता है, जैसे आप योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन है उसी तरीके से विज्ञान प्रगति एक मैगजीन है। इसी को मिला है राजभाषा कृति पुरस्कार। इसमें साइंस एंड टेक्नोलॉजी की बात की जाती है ज़्यादातर। ठीक है, जैसे योजना में देखेंगे भारत सरकार की योजना का जिक्र होता है, कुरुक्षेत्र मैगजीन में आप देखेंगे कि सोशल डेवलपमेंट का बात होता है। ये सब दोनों मैगजीन की बात करें तो यूपीएससी के लिए इम्पोर्टेंट है, और विज्ञान प्रगति में साइंस टेक की बात होती है। ठीक है, चलिए, एडमिरल सुनील लंबा को किसके द्वारा मेधावी सेवा पदक से सम्मानित किया? मतलब एडमिरल सुनील लंबा के बारे में पूछ रहा है कि कौन देश के द्वारा इनको अवार्ड मिला है। ये मिला है आपको सिंगापुर। सुनील लंबा सिंगापुर से अवार्ड मिलता है मेधावी सेवा पदक का। ठीक है, अब एक ये क्या है, इनके बारे में यहाँ पे डिटेल में पढ़ लीजिएगा क्या क्या है। 2022 में बहुरा बहुराष्ट्रीय अभ्यास पिच ब्लैक बहुत इंपॉर्टेंट है। पिच ब्लैक किस कहाँ पे हुआ है? ये ऑस्ट्रेलिया में हुआ है। देखिए पिच ब्लैक ऑस्ट्रेलिया में हुआ है, लेकिन यह किसी एक देश का एक्सरसाइज नहीं है, ये बहुत सारे देश मिलकर यहाँ पे एक्सरसाइज करते हैं। तो आप याद रखेंगे भारत इसमें पार्टिसिपेट किया है। तो आपसे यह पूछा जा सकता है पिच ब्लैक कहाँ हुआ है? ऑस्ट्रेलिया में। भारत भी पार्टिसिपेट करता है और और भी देश वहाँ पे पार्टिसिपेट करेंगे। देखिए यहाँ पे लिखा है पिच ब्लैक भारत प्रशांत क्षेत्र के देशों के साथ, मतलब प्रशांत क्षेत्र में, तो पैसिफिक एरिया में भारत ही एक थोड़े है, बहुत सारे देश हैं, तो उन सारे देशों का एक एक्सरसाइज है जो हुआ है ऑस्ट्रेलिया में। यह जगह बहुत इंपॉर्टेंट है, आप याद रखेंगे। अगला, हाल ही में प्रोजेक्ट सेवनटीन ए के तहत लॉन्च किया गया तारागिरी क्या है? एक है सेवनटीन ए, यह बनाता है क्या? समुद्री जहाज बनाता है। एक आप पढ़ेंगे प्रोजेक्ट सेवेंटी फाइव, यह क्या बनाता है? यह पनडुब्बी बनाता है, सबमरीन बनाता है। और इसका लास्ट सबमरीन अभी कौन आया है? वागसीर। वागसीर इसका लास्ट सबमरीन आया है जो अभी लॉन्च किया गया 2023 में। तो आपसे पूछा जा सकता है। तो प्रोजेक्ट सेवनटीन से ये बनाता है समुद्री जहाज जो लास्ट अभी लेटेस्ट आया है तारागिरी, और पनडुब्बी जो बनाता है प्रोजेक्ट सेवेंटी फाइव है। इसका जो छठा पनडुब्बी बना अभी वागसीर, इसको हम लास्ट बाद में कभी देखेंगे। ठीक है, तो आप यहाँ पे याद करेंगे तारागिरी क्या है? समुद्री जहाज है।
चलिए अब है विश्व डेयरी शिखर सम्मेलन 2022 भारत के किस शहर में आयोजित किया गया? ये ग्रेटर नोएडा में हुआ है। डेयरी का अगर समिट पूछा जाए तो ग्रेटर नोएडा में हुआ है। अच्छा वही प्रश्न है। देखिए नरेश कुमार जिनका हाल ही में निधन हो गया किस क्षेत्र से संबंधित थे? देखिए निधन वगैरह ज़्यादा नहीं पूछता है, लेकिन जो फेमस पर्सनालिटी है उनके बारे में पूछता है। जो इन नरेश कुमार थे ये गोल्फ से रिलेटेड थे और बहुत दिनों तक ये भारत को लगभग आठ सालों तक भारत को लीड कर रहे हैं। और डेविस कप आपसे पूछा जा सकता है डेविस कप किससे संबंधित है, तो गोल्फ से संबंधित है, याद रखेंगे, ऐसा प्रश्न पूछता है। दूसरा बात इसमें ये भी पूछ सकता है कि आठ साल तक भारत को लीड किए और एक कप्तान भी बने थे, ठीक है। तो नरेश कुमार गोल्फ खिलाड़ी थे, कप्तान भी थे और डेविस कप में लीड भी किए थे भारत को वगैरह वगैरह, और डेविस कप गोल्फ से रिलेटेड है, बस खत्म, इससे ज़्यादा इसमें नहीं आएगा। प्रधानमंत्री ने इंडिया गेट पर कर्तव्य पथ का उद्घाटन किया और नेताजी सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति का अनावरण किया। कब किया, डेट पूछा जा सकता है क्योंकि डेट बीपीएससी पूछता है, ठीक है। तो इसका आठ सितंबर को हुआ है, मतलब पाँच सितंबर को शिक्षक दिवस, उसके तीन दिन बाद, ऐसे करके आप याद रखेंगे। और कर्तव्य पथ को हमने बताया था आपको कि कर्तव्य पथ नाम जो राजपथ था उसको बदल के कर्तव्य पथ हुआ है। और नाम बदला कौन है अगर ये पूछ दे, आप याद रखेंगे एनएमडीसी, एनडीएमसी, एनडीएमसी किया है, न्यू दिल्ली म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन किया है इसका नाम चेंज, ठीक है। आप ये ऐसे नहीं कर सकते कि केंद्र सरकार किया है, यही स्टार्ट किया कि नाम बदलना चाहिए एनडीएमसी, उसके बाद केंद्र सरकार उसको अप्रूवल देती है, ऐसे नाम बदलता है, ठीक है। तो कर्तव्य पथ पे हुआ है, सुभाष चंद्र बोस का मूर्ति लगाया गया है आठ सितंबर को। मूर्ति लगाते कौन है उनके बारे में भी थोड़ा सा देख लीजिए। वो जो मूर्तिकार हैं अरुण योगीराज हैं, इनका भी नाम याद रखेंगे, मैं भी पूछा जाए, ठीक है। बाकी तो सब हो ही गया। यूएस स्टार्टअप सेतु किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? ये पीयूष गोयल के द्वारा लॉन्च किया गया है। अब आपसे भी पूछ सकता है कि सेतु किस किसके लिए लॉन्च किया गया है, इसका पर्पस क्या है? इसका पर्पस है स्टार्टअप के लिए, ठीक है, यूएस स्टार्टअप, ठीक है।
देखिए 7 सितंबर 2022 को स्वच्छ वायु दिवस मनाया गया। तो स्वच्छ वायु दिवस मनाया गया, इससे क्या संबंधित है, कौन सा ऑप्शन इसमें सबसे बढ़िया है? एनसीएपी के तहत वायु गुणवत्ता में सुधार के लिए जागरूकता बढ़ाना और कार्यों को सुगम बनाना, ठीक है। यहाँ पे पानी की बात कर रहा है तो यहाँ पे वायु प्रश्न है तो पानी तो आंसर होगा नहीं, ये गलत हो गया। ओजोन हो गया, ये भी यहाँ पे गलत हो गया। जागरूकता बढ़ाए, ऑक्सीजन की गुणवत्ता बढ़ाए, ये सब नहीं है, आपका आंसर यहाँ पे ए हो जाएगा, ठीक है। याद रखेंगे आपसे 7 दिसंबर को स्वच्छ वायु दिवस मनाया गया, ये भी ऑप्शन क्वेश्चन पूछा था 7 सितंबर को। तो 7 अगस्त को हमने क्या देखा था, जेवलिन थ्रो डे। 7 सितंबर को क्या था, स्वच्छ वायु दिवस। और 7 सितंबर को यहाँ पे क्या था, अभी एक मिनट ऊपर था, 8 सितंबर को कर्तव्य पथ पे नेताजी सुभाष चंद्र बोस का मूर्ति लगाया गया, ठीक है। तो एक 3 दिवस आप याद रखेंगे। चलिए, निम्न में से भारत का 53वां टाइगर रिजर्व कौन बना है? ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछा जा सकता है। 53वां बना है आपका रानीपुर टाइगर रिजर्व, कहाँ पे है? यूपी में है। अब आपसे पूछा जा सकता है कि गुरु घासीदाम, गुरु घासीदास टाइगर रिजर्व कहाँ पे है? यह आपका छत्तीसगढ़ में, ठीक है। रामगढ़ विषधारी कहाँ पे है? राजस्थान में। कमलांग टाइगर रिजर्व कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में, अरुणाचल में है। और देखिए सेपरेट सेपरेट भी पूछा जा सकता है कि कौन कहाँ पे है। 4 नवंबर 2022 को अडानी न्यू इंडस्ट्रीज ने किस राज्य में भारत की सबसे बड़ी पवन टरबाइन स्थापित की है? अभी तो चर्चा में यही चल रहे हैं अडानी जी। और सबसे बड़ी पवन टरबाइन कहाँ पे लगाए हैं? तो ये जगह हो जाएगा गुजरात, ठीक है। तो आप याद रखेंगे सबसे बड़ी पवन टरबाइन कहाँ पे लग रही है? गुजरात में लग रही है। कौन लगा रहा है? अडानी। चलिए, विश्व की पहली वैदिक घड़ी कहाँ स्थापित की गई है? यह उज्जैन में। यह प्रश्न पूछा, देखिए इस टाइप के सवाल एग्जाम में आपसे बन सकते हैं, क्योंकि पहली है, विश्व की पहली है, भारत की नहीं बल्कि विश्व की पहली है, तो इस टाइप के प्रश्न बन सकते हैं। उज्जैन में बन रहा है वैदिक घड़ी, और एकदम धार्मिक प्रश्न भी है और धार्मिक जगह भी है, ठीक है, दोनों याद रखेंगे इसको। यही है वैदिक घड़ी, इसमें देखिए संस्कृत में सारा से लिखा हुआ है।
कौन सा राज्य राइजिंग सन वाटर फेस्ट 2022 कार्यक्रम का मेजबान है? ये यह राज्य है मेघालय। ठीक है, अब देखिए विधि आयोग का लॉ कमीशन का नया अध्यक्ष किसे चुना गया है? बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सब प्रश्न पूछा जाता है। यह है ऋतुराज अवस्थी। यह लॉ कमीशन के ट्वेंटी सेकेंड लॉ कमीशन जो अभी बना है उसके चेयरमैन बने हैं। ठीक है, यही है ऋतुराज अवस्थी, ट्वेंटी सेकेंड है। ये भी पूछा सकता है कितने नंबर के हैं, इक्कीसवीं बाईसवीं। देखिए खादी ग्रामोद्योग आयोग के सीईओ के रूप में किसने कार्यभार लिया है? यह विनीत कुमार। यह विनीत कुमार, याद रखेंगे इनको। किस वर्ष को भारत आ, आसियान भारत मैत्री वर्ष घोषित किया गया है? यह यह ईयर है 2022। ठीक है, अभी भारत और आसियान के बीच में आप देखेंगे ना 30 साल पूरा हुआ है। कब हुआ है? 2022 में 30 साल पूरा हुआ है। तो इसको फ्रेंडशिप ईयर के रूप में मनाया जा रहा है। तो एग्जाम में यह बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। आसियान का समिट वगैरह भी जो हाल फिलहाल हुआ है उसको थोड़ा सा एक नज़र यहाँ पे देख लेंगे और यहाँ पे जो भी आपको लिखा गया है थोड़ा सा देख लेंगे। ठीक है, गांधी मंडेला पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? यह दलाई लामा। गांधी और मंडेला पुरस्कार दिया जाता है शांति के क्षेत्र में, ये दलाई लामा को दिया गया है विशिष्ट योगदान के लिए। ठीक है, भारत का पहला नाइट स्काई सेंचुरी कहाँ स्थापित होने वाला है? यह होने वाला है लद्दाख में। ठीक है, देखिए नाइट सफारी भी आपने कई जगह पढ़ा होगा, हमने यूपी के बारे में बताया था। तो यहाँ पे नाइट देख के ना एकदम आंसर पे नहीं जाना है, कंफ्यूज हो जाएगी। यहाँ पे नाइट सफारी पूछ रहा है कि नाइट स्काई सेंचुरी पूछ रहा है। ठीक है, दोनों थोड़ा सा क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे, आधा अधूरा पढ़ेंगे तो कंफ्यूजन हो सकता है। इसका आंसर होगा आपको लद्दाख। हानले, ये भी पूछा जा सकता है आपसे, हानले कहाँ पे है? लद्दाख में है। प्रसिद्ध किन्नौरी शॉल सर्वाधिक किस राज्य में पाई जाती है? किन्नौरी शॉल कहाँ की फेमस है? यह आपका हिमाचल प्रदेश का। श्रीनाथ प्रभु केम्पेगौड़ा की कांस्य प्रतिमा को समृद्धि की मूर्ति के रूप में जाना जाता है। यह किसके संस्थापक थे? यह बेंगलुरु के संस्थापक थे और बेंगलुरु का जो एयरपोर्ट है इन्हीं के नाम पे है, केम्पेगौड़ा एयरपोर्ट उसको कहा जाता है, उसका नाम है केम्पेगौड़ा एयरपोर्ट। तो बेंगलोर से रिलेटेड है और प्रधानमंत्री जी ने इनकी मूर्ति को वहाँ पे स्थापित किया, मतलब उद्घाटन किया उसका। तो एक मूर्ति बन रहा है बेंगलोर में जो ये है, एक मूर्ति बन रहा है हैदराबाद में, एक बन रहा है आपको जम्मू एंड कश्मीर में, एक बन रहा है आपको राजस्थान में। ये सारा मूर्ति को आप याद कर लेंगे, एग्जाम में यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है, ठीक है। मूर्ति एकदम बन रहा है, विकास देख रहे हैं चरम पे चल रहा है। चलिए, किस शहर की स्काई रूट एरोस्पेस द्वारा देश का पहला एकीकृत रॉकेट डिजाइन, निर्माण और परीक्षण सुविधा प्रदान की जाएगी? यह शहर होगा हैदराबाद। स्काई रूट एरोस्पेस की बात की जाएगी तो आप इसका याद रखेंगे हैदराबाद, ठीक है। पुआ पुलाई कुलांग मलेशिया में आयोजित भारत मलेशिया संयुक्त सैन्य अभ्यास 2022 का क्या नाम है? देखिए, भारत और मलेशिया के बीच में एक एक्सरसाइज हुआ है। अब इसका नाम क्या है यही पूछ रहा है इसमें। इसका नाम है आपको हरिमौ शक्ति, ठीक है। भारत और मलेशिया के बीच में अगर पूछा जाए कौन सा एक्सरसाइज हो रहा है, उसका नाम है हरिमौ शक्ति। वज्र प्रहार भारत किससे साथ, किसके साथ करता है? यूएसए के साथ करता है। सूर्य किरण किसके साथ करता है? नेपाल, ठीक है। गरुड़ कहाँ से करता है? गरुड़ उड़ता है, उड़ने वाला चीज़ हमने कहाँ से लिया? फ्रांस से लिया, ठीक है। ऐसे याद कर लेंगे, कंफ्यूजन नहीं होगा। तो सारा एक्सरसाइज याद कर लेंगे, आता है एग्जाम में। विश्व का सबसे बड़ा जंगल सफारी पार्क किस राज्य में है? ये हरियाणा में है, इसको तो बताया हुआ है, ये आप कर लिए होंगे। किस देश ने अपनी राजधानी का नाम नूर सुल्तान, ये सब बहुत कजाकिस्तान है, ये आपने बहुत बार पढ़ा भी होगा। रक्षा संवाद डेफ एक्सपो 2022 किन दो देशों के बीच आयोजित किया गया है? देखिए, ये अगर कंट्री की बात की जाए तो भारत और अफ्री, अफ्रीका है। और अगर पूछ दिया जाए कि डेफ एक्सपो 2022 कहाँ आयोजित किया गया, जगह है गांधीनगर, गांधीनगर गुजरात। और गुजरात में आप देखेंगे ना, इस साल इलेक्शन था, तो इलेक्शन के पहले बहुत सारा जो भी कार्यक्रम हुआ है ना, प्रोग्राम हुआ है, चाहे जो भी प्रोजेक्ट वगैरह गया है, मतलब गुजरात में ज़्यादातर अगर आपको नहीं आंसर पता होगा ना तो तुक्का मारना हो और रिस्क लेना हो तो गुजरात पर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पे सही होने की चांस ज़्यादा होगी, ठीक है। एक एयरबस का प्रोजेक्ट था महाराष्ट्र से, वो भी उठा के गुजरात में आ गया। तो गुजरात में बहुत सारे प्रोजेक्ट आए हैं क्योंकि इलेक्शन था और मोदी जी का अपना घर है, ये भी बात है। जैसे बिहार में देखते हैं नीतीश कुमार सारा प्रोजेक्ट जो होता है नालंदा में लेके जाते हैं, ऐसे लोग आता है, हम नहीं कह रहे हैं, लोगों का परसेप्शन है, ठीक है। सृष्टि बख्शी ने चेंज मेकर पुरस्कार जीता है, उन्होंने किसके प्रति जागरूकता फैलाई है? तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के प्रति इनका जो जागरूकता फैलाई है, तो एसडीजी हो जाएगा, इसमें ऑप्शन ई हो जाएगा। यहाँ पे डिटेल में उनके बारे में दिया हुआ है, आप थोड़ा सा पढ़ लेंगे, ना पढ़ेंगे तभी काम चलेगा। सृष्टि बख्शी जो है चेंज मेकर पुरस्कार ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के लिए बस हो जाएगा।
एशिया के सबसे बड़े कॉम्प्रेस्ड बायोगैस सीबीजी संयंत्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? ये किया गया है पंजाब में, ठीक है। एशिया का सबसे बड़ा है तो इम्पोर्टेंट हो ही जाएगा। एशिया का सबसे बड़ा कहाँ पे हो रहा है? सीबीजी पंजाब में हो रहा है। मलंग शहर जिसने कजुरुहान फुटबॉल स्टेडियम है किस देश में है? देखिए यह जो एक फुटबॉल स्टेडियम था, यहाँ पे मैच हो रहा था, बहुत सारे लोग अचानक लगभग दो तीन हज़ार लोग मतलब पिच पे ही पहुँच गए और थोड़ा सा भगदड़ मच गई। तो यह न्यूज़ में रहा, चर्चा में रहा, तो पूछ सकता है मलंग शहर कहाँ पे है या कजुरुहान फुटबॉल स्टेडियम कहाँ पे है? यह है इंडोनेशिया में, ठीक है। बस ये सब इतना डिटेल पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, सब नहीं आएगा, बस आप याद रखिए कजुरुहंग फेस्टि फुटबॉल स्टेडियम कहाँ पे है या मलंग शहर कहाँ पे है, इंडोनेशिया में है। किस संस्था ने गरीबी और साझा समृद्धि 2022 रिपोर्ट जारी की? संस्था है world bank. World spice congress का चौदहवां संस्करण किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस यह किया जाएगा महाराष्ट्र में, ठीक है। India warehousing market report 2022 में पटना किस स्थान पे है? पटना की बात करें दूसरा स्थान है पटना का, ठीक है। India warehousing market report Patna दो नंबर पे है। बिहार विधानसभा के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? बिहार विधानसभा पूछ रहा है, यह है अवध बिहारी चौधरी। और अगर बिहार विधान परिषद की बात की जाए उसके चेयरमैन कौन है? देवेश चंद्र ठाकुर, ठीक है। ये दोनों थोड़ा सा नाम याद रखेंगे, विधानसभा और विधान परिषद का एग्जाम में पूछा जा सकता है। यहाँ पे पूरा डिटेल में लिखा है, पढ़ लीजिएगा। देखिए इंटरपोल की नब्बे वाला जो बैठक हुई है कहाँ पे हुई है, यह इम्पोर्टेंट है आपके लिए। ये बैठक हुआ है इंडिया में, और दो साल पहले 2021 में ही जो अमित शाह पिछले कभी किसी समिट में गए थे तो वहाँ पे उन्होंने बोला कि भारत पचहत्तरवीं सालगिरह मना रहा है, आज़ादी का जश्न मना रहा है, पचहत्तरवीं आज़ादी का सालगिरह मना रहा है 2023 में। तो वो जो समिट होना चाहिए वो भारत में होना चाहिए। तो अभी जो पच्चीसवां समिट हो रहा है, पच्चीसवां नहीं, अभी जो नब्बे वाला समिट हो रहा है यह भारत में हो रहा है। तो आप इसको याद रखेंगे कि इंटरपोल का भी पूछा जाए कि ये समिट कहाँ हो रहा है, भारत में हो रहा है। और 25 साल में पहली बार भारत में समिट हो रहा है। तो थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है, यहाँ पे पढ़ लीजिएगा थोड़ा सा फैक्ट, अक्टूबर में, ठीक है, पचहत्तरवीं सालगिरह मना रहा है, वर्षगांठ मना रहा है, मतलब आज़ादी का वर्षगांठ मना रहा है, वही हुआ।
चलिए, किस संस्थान ने अपने परमाणु वार्षिक परमाणु अभ्यास कोड स्टेड फास्ट नून के लॉन्च की घोषणा की? देखिए ये सब इतना याद करने की जरूरत नहीं, आप सिर्फ याद करिए स्टेड फास्ट नून किसका है, नाटो का। ठीक है, यहाँ पे एन है, यहाँ पे एन है, तो थोड़ा सा ऐसे याद कर लीजिए कि स्टेड फास्ट नून जो एक्सरसाइज है नाटो का एक्सरसाइज है। बस ये क्या लिखा है ये सब का कोई मतलब नहीं, आप एकदम एक चीज़ पकड़िए वही क्वेश्चन में आएगा। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 किसके द्वारा संयुक्त रूप से जारी किया गया? इसमें कोई एक नहीं है, इसमें ऑप्शन ई हो जाएगा क्योंकि इसमें ये दोनों ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, और भारत का रैंकिंग की बात करें 107 है। नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित महामहिम मिखाइल गोर्बाचोव किस क्षेत्र से संबंधित है? मिखाइल गोर्बाचोव यूएसएसआर के बड़े काबिल नेता थे, तो सोवियत पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स से संबंधित थे। ठीक है, Vostok military exercise 2022 was held in which country? Vostok military exercise किस देश के साथ भारत करता है? ये हो जाएगा रूस, क्योंकि वोस्टोक नाम से ही पता चल, चल रहा है कि ये रूस का शहर का नाम है, तो ठीक है, उसी हिसाब से आप भारत और रसिया के बीच में वोस्टोक समिट हुआ है। SPARK programme related to Ayurveda. SPARK की बात की जाए तो यह आयुर्वेद से रिलेटेड है और आयुर्वेद के बारे में यहाँ पे डिटेल में आपको लिखा है। हालांकि ये सब कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं, फिर भी आप पढ़ लेंगे, मन करे तो, नहीं तो छोड़ सकते हैं। National S C S T hub conclave किस राज्य में आयोजित किया गया था? ये राज्य था Mizoram. S C S T hub conclave हो रहा है मिजोरम में। चलिए आगे, ऑपरेशन पोलो, ये बहुत फेमस सवाल है, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया। ऑपरेशन पोलो जो है हैदराबाद से संबंधित है। आप देखेंगे जब भारत आज़ाद होता है तो सारे राजा राज, रजवाड़ा जो प्रिंसली स्टेट कह सकते हैं वो सब विलय हो जाता है भारत में, लेकिन तीन स्टेट बचेंगे, एक होगा जूनागढ़, एक होगा हैदराबाद और एक होगा जम्मू एंड कश्मीर। ये तीनों ही विवाद करेंगे, इन तीनों को भारत में शामिल करने में थोड़ा सा दिक्कत होगा। तो ये जो लिबरेशन ऑफ हैदराबाद की बात हो रही है, यहीं पे चला था आपका ऑपरेशन पोलो। ठीक है, हाल ही में भारत के किस राज्य के सहयोग से दुबई में अनानास के लिए in store export promotion show का आयोजन किया गया? यह मणिपुर। पीएम श्री योजना कब शुरू की गई? देखिए डेट या आप ज़रूर याद रखेंगे, ये सब डेट पूछा जाता है एग्जाम में। पीएम श्री योजना कब लॉन्च की गई? 5 सितंबर, मतलब शिक्षक दिवस के दिन।
शिक्षक दिवस के दिन इसको लॉन्च किया गया, ठीक है, पीएम श्री योजना। अब इसमें पीएम श्री योजना में होगा क्या, इसमें लगभग आप देखेंगे यहाँ पे 14,500 से अधिक स्कूल बनाया जाएगा, ऐसा प्लान है, ठीक है। तो आप यहाँ से दो डाटा याद कर लेंगे, इसमें कितना स्कूल बनाया जाएगा 14,500, और कब लॉन्च किया गया 5 सितंबर 2022, ठीक है। चलिए, 75 क्रिएटिव माइंड्स ऑफ टुमारो किस मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है? मतलब क्रिएटिव माइंड की बात हो रही है तो किस मंत्रालय से हो सकता है? यह है सूचना मंत्रालय, ministry of information and broadcasting start किया इसको। 75 क्रिएटिव माइंड्स ऑफ टुमारो, ये इंपॉर्टेंट है, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है किस मिनिस्ट्री का पहल है और इसमें क्या होगा, आप यहाँ पे देख लीजिए। क्रिएटिव माइंड की बात हो रही है तो जो यूथ है जो रचनात्मक काम करेंगे उनको प्रोत्साहन दिया जाएगा, उनको चुन, चुना जाएगा वगैरह वगैरह होगी। राष्ट्रीय पोषण माह के रूप में मनाया जाता है, किस महीने को मनाया जाता है? सितंबर महीना को मनाया जाता है, राष्ट्रीय पोषण के बारे से रिलेटेड, ठीक है। देखिए, एक वेस्ट पहल है, इनिशिएटिव वेस्ट, तो इसका अर्थ क्या है, मतलब पूछ रहा है इसमें कि वेस्ट का फुल फॉर्म क्या है, इस टाइप से प्रश्न बनता है। एक वेस्ट इनिशिएटिव आया है तो वेस्ट का फुल फॉर्म क्या है, इसका है women in in engineering science and technology, यही इसका फुल फॉर्म है, आप याद रखेंगे। जो वेस्ट इनिशिएटिव है ये, यह क्या कहता है, आप डिटेल में यहाँ से देख लीजिए। यह वेस्ट इनिशिएटिव है, यह 5 सितंबर को शुरू किया गया। इसमें होगा क्या कि महिलाओं को मतलब साइंस एंड टेक्नोलॉजी और साथ में कह सकते हैं कि इनोवेशन वगैरह में इनको भेजने की और जागरूकता बढ़ाने के लिए यह किया गया जा रहा है कि एक ऐसा इकोसिस्टम बनाया जाए जिसमें महिलाएं भी आएँ साइंस एंड टेक्नोलॉजी में और इनोवेशन में महिलाएं भी पार्टिसिपेट करें। तो यह जो वेस्ट उन्हीं से रिलेटेड यह योजना है, यह प्लान है जो 5 सितंबर 2022 को लॉन्च किया गया, ठीक है। हाल ही में चुने गए महामहिम विलियम एस रूटो किसके अध्यक्ष बने, किस देश के अध्यक्ष बने? विलियम एस रूटो केन्या के बने हैं, ठीक है। ऐसा ही प्रश्न पूछ लेता है कि किसी देश के अगर कोई राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री नए नए बने हैं तो वहाँ से प्रश्न बीपीएससी हमेशा पूछता है, एक दो प्रश्न यहाँ पर रहता है। 48वीं जूनियर बालिका राष्ट्रीय कबड्डी चैंपियनशिप 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? ये जगह हो जाएगा आपका पटना। जूनियर बालिका राष्ट्रीय कबड्डी चैंपियनशिप 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? यह पटना में किया गया। नीतीश कुमार इसको इनॉग्रेट करते हैं, ठीक है।
पाटलिपुत्रा में खेल परिसर जो कंकड़बाग में है वहीं पे किया गया। और अगर उसमें हम फाइनल की बात करें तो हरियाणा जीत गया, बिहार को हरा दिया और लगातार चौथी बार विजयी हुआ। तो बिहार के किस भूभाग ने भू समाधान पोर्टल लॉन्च किया है? यह है होम डिपार्टमेंट। बिहार का होम डिपार्टमेंट जो है एक भू समाधान पोर्टल लॉन्च किया है। और भू समाधान पोर्टल क्या करेगा, जो भी आपका रिलेटेड थाना और प्रखंड होगा उससे जो विवादित आपका कोई भी ज़मीन वगैरह होगा तो उससे मतलब बात करके कार्रवाई का पूरा निपटान करवाएगा और जो भी अपलोड करना होगा इस वेबसाइट पे अपलोड करवा देगा। मतलब आपका ज़मीन का कोई भी समस्या हो तो जो भी रिलेटेड थाना और ब्लॉक वगैरह जो भी होगा वो देखेगी और जो भी समस्या होने सुलझाने के बाद जो फाइनल आपका डॉक्यूमेंट होगा उसको इस पोर्टल पे, भू समाधान पोर्टल पे लॉन्च कर दिया जाएगा। ठीक है, नाम से ही पता चल रहा है कि भू समाधान है तो लैंड का ही कुछ विवाद होगा। बिहार के माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार ने घोषणा, नीतीश कुमार की घोषणा के अनुसार बिहार के किस जिले में खेल विश्वविद्यालय बनाया जाएगा? ये होगा आपका राजगीर। ठीक है, राजगीर में खेल यूनिवर्सिटी बन रहा है, याद रखेंगे। बिहार के किस जिले में पितृपक्ष मेला आयोजित किया जा रहा है? पितृपक्ष तो गया में होता है, गया में आपने सुना भी होगा, लोग जाते हैं पिंडा देने के लिए, तो वहीं पूछ रहा है कि पितृपक्ष मेला कहाँ पे हुआ है। अभी हाल ही में गया में हुआ था पितृपक्ष मेला। देखिए 9 से 25 सितंबर 2022 को। हाँ देखिए अब है मुख्यमंत्री ग्रामीण सोलर स्ट्रीट लाइट योजना के तहत प्रत्येक वार्ड और पंचायत को कितनी सोलर लाइटें प्रदान की जाएगी? 10। हर वार्ड और हर पंचायत को 10 सोलर लाइट दी जाएगी। और यह किस मुख्य योजना के तहत दी जाएगी? तो मुख्यमंत्री ग्रामीण सोलर लाइट योजना। और देखिए इस, इस योजना के बारे में थोड़ा सा यहाँ पे पढ़ लेंगे। ठीक है, 15 सितंबर 2022 को इसको लॉन्च किया गया है, डेट भी पूछा जा सकता है। भारत बिहार के माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार ने हाल ही में राज्य के एकमात्र बिहार राज्य मानसिक स्वास्थ्य और संबद्ध विज्ञान संस्थान का उद्घाटन किया। यह कहाँ पे है? यह भोजपुर में है। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपको इसमें कन्फ्यूजन होगा तो आप सीधे पटना आंसर मार देंगे। ठीक है, तो मानसिक स्वास्थ्य और संबंध विज्ञान संस्थान कहाँ पे बना है? ये बना है आपको भोजपुर में। चलिए अब थोड़ा सा हम नेशनल देख लेते हैं। कतर में आयोजित फीफा 2022 में गोल्डन ग्लव पुरस्कार किसे दिया गया? ये दिया गया आपको एंजो फर्नांडिस, सॉरी सॉरी ये नहीं है बल्कि ये है, एमिलियानो मार्टिनेज को दिया गया, ठीक है। गोल्डन ग्लव का अवार्ड इनको दिया गया। और कतर में कौन जीता है तो सब पता ही होगा, एक बार थोड़ा सा देख लीजिएगा, बूट पुरस्कार वगैरह किसको मिलता है, गोल्डन बूट वगैरह, ठीक है, यहाँ पे लिखा भी है। चलिए, प्रोजेक्ट 75 हमने ऊपर बताया था आपको, एक प्रोजेक्ट 75 भी है, देखिए उस पर प्रश्न भी है यहाँ पे। प्रोजेक्ट 75 निम्नलिखित में से किस रक्षा उपकरण उत्पाद से संबंधित है? यह पनडुब्बी से संबंधित है और इसका लास्ट पनडुब्बी अभी आ, आया है, उसका नाम है वागसीर। इधर कहीं लिखा होगा, देखिए I N S Vagsheer, ठीक है, याद रखेंगे, यह पूछा जा सकता है I N S Vagsheer के बारे में। Parivesh portal is developed by which ministry? Parivesh portal की बात हो रही है, किसके द्वारा किया गया है? Ministry of environment, forest and climate change. Parivesh portal का जिक्र की बात की जाए तो बजट में भी इसका जिक्र किया गया था, तो यह थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसको आप पढ़ लेंगे। हाल ही में किसे भारतीय विधि आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया? ये तो ऋतुराज अवस्थी, ये प्रश्न ऊपर में पूछा हुआ था, रिपीट हो गया यहाँ पे। चलिए, लीड IT summit 2022 was hosted by, lead IT summit 2022 ये किसके द्वारा होस्ट किया गया है? यह हो जाएगा भारत और स्वीडन, ठीक है, यह इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। लीड IT summit किसके किसके बीच हो रहा है? भारत और स्वीडन के बीच हो रहा है। हाल ही में किसे भारतीय ओलंपिक संघ का अध्यक्ष चुना गया? पीटी उषा, बहुत फेमस सवाल है पीटी उषा का। भारत अमेरिका संयुक्त सैन्य अभ्यास युद्ध अभ्यास का 18वां संस्करण कहाँ आयोजित किया गया? युद्ध अभ्यास जो होता भारत और अमेरिका के बीच में, इसका 18वां ये संस्करण था, ये कहाँ पे किया गया? ये हुआ है गुजरात में, नहीं गुजरात नहीं, यहाँ पे उत्तराखंड में हुआ है, ठीक है, उत्तराखंड में हुआ है। शेख मोहम्मद सबा अल सलेम को किस देश का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? ये बने हैं आपके कुवैत के नए प्रधानमंत्री बने हैं, याद रखेंगे। Sheikh Mohammed Sabah Al Salem Kuwait के नए मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री बने हैं। पीएम मोदी द्वारा अनावरण किए गए नए सौ नौसेना ध्वज का नाम क्या है? इसका नाम है निशान। यह इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखेंगे। निशान नौसेना ध्वज है, आ, अनावरण किया किए हैं मोदी साहब ने, निशान याद रखेंगे, ठीक है।
हाल ही में यूनेस्को ने मॉमलूह गुफा को पहले 100 IUGS भूवैज्ञानिक विरासत स्थलों में एक में से एक के रूप में मान्यता दी है। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये। मॉमलूह गुफा कहाँ पे है? यह यूनेस्को ने इसको मान्यता दिया है। यह है आपका मेघालय में। ठीक है, M for Mawmluh, M for Meghalaya, लेकिन यहाँ पे एम फॉर मिजोरम भी हो जाएगा, तो कन्फ्यूजन ना रहे आपको। मॉमलूह मतलब कहाँ पे है? मेघालय में है। किस भारतीय राज्य ने एशिया का पहला ड्रोन डिलीवरी सेंटर और नेटवर्क शुरू किया है? यह स्टेट होगा आपका मेघालय। ठीक है, हाल ही में भारतीय नौसेना, भारतीय सेना और चीन की सेना PLA के बीच में हाथापाई हुई थी, मतलब झड़प कब हुई थी? अब भारत और चीन के बीच में जो झड़प हुई थी कब हुई थी वही पूछ रहा है। ये हुआ था आपको 9 दिसंबर 2022। ठीक है, 9 दिसंबर 2022 को हुआ था। याद रखेंगे, पिछली बार एक ऐसा डेट पूछ दिया था कि कुछ ऐसा डेट वगैरह बीपीएससी हमेशा एक दो पूछता है, आप प्रीवियस ईयर पेपर देखेंगे तो ये डेट थोड़ा सा याद रखेंगे आप। 9 दिसंबर 2022 ये वही है, उसी के एक्सप्लेनेशन है, पढ़ लीजिएगा। चलिए, राष्ट्रमंडल खेलों में बैक टू बैक 3 स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? ये बनी है विनेश फोगाट। एक फोगाट का न्यूज हमने ऊपर भी देखा था, वो भी याद रखेंगे। नाटो शिखर 2022 निम्नलिखित में से किस देश में आयोजित किया गया था? नाटो शिखर समिट जो अभी हुआ है वह कहाँ पे, आ, मतलब होस्ट कौन कंट्री किया वही पूछ रहा है। इसको होस्ट किया है स्पेन। ये 2022 का पूछ रहा है। और नाटो का एक एक्सरसाइज था, लास्ट में नून था। ठीक है, आप इसी से याद रखेंगे। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता की पहली शेरपा किस शहर में आयोजित की गई थी? ये उदयपुर है। देखिए जी ट्वेंटी होता है ना, तो उसके पहले कुछ और मीटिंग होता है, मतलब मेन मीटिंग के पहले, तो उसको शेरपा कहते हैं। ठीक है, तो आप पहली शेरपा का मीटिंग अगर पूछा है तो यह हुआ है उदयपुर में जी ट्वेंटी का। अब देखिए कुछ बिहार करंट अफेयर है, यहाँ पे वो भी देख लेते हैं। 2021-22 में भारत में मशरूम का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन बना है? मशरूम का बना है बिहार। मतदाताओं को जागरूक करने के करने और मतदान प्रतिशत में वृद्धि के लिए बिहार नगर पालिका चुनाव 2022 के लिए कि, किसे ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है? इसके ब्रांड एम्बेसडर की बात करें तो ये थे मनोज बाजपेयी और पंकज त्रिपाठी, दोनों लोग थे, तो इनका आंसर हो जाएगा ई। ठीक है, चलिए, बेस्ट प्लस ऐप लॉन्च किया गया, किस विभाग के द्वारा लॉन्च किया गया बेस्ट प्लस ऐप? ये हो जाएगा आपका शिक्षा। बिहार सरकार इसको लॉन्च किया है, बिहार सरकार का है बेस्ट प्लस ऐप। तो एजुकेशन से रिलेटेड है, इसको याद रखेंगे। बिहार के किस व्यक्ति व्यक्तित्व को राष्ट्रीय प्रेरणा पुरस्कार मानक योजना के लिए चुना गया है? ये है आपके निहारिका कुमारी। निहारिका कुमारी को राष्ट्रीय प्रेरणा पुरस्कार मानक योजना के लिए चुना गया है। बिहार स्टार्टअप पॉलिसी 2022 में सीड फंडिंग का क्या प्रावधान है? सीड फंडिंग का प्रावधान यही है कि 10 लाख रुपये 10 साल के लिए 0% ब्याज पर, यही है सीड। ये आपका ऑप्शन ए इस, इसमें करेक्ट है। 10 लाख रुपया 10 साल के लिए 0% इंटरेस्ट पे सीड फंडिंग का प्रावधान है, जो बिहार स्टार्टअप पॉलिसी 2022 में आया है। मतलब आपको स्टार्टअप करना है तो 10 लाख रुपया दिया जाएगा, 10 साल के लिए दिया जाएगा और उसमें आपको इंटरेस्ट नहीं लगेगा। ठीक है, यहाँ पे डिटेल में लिखा गया है। हर घर गंगा जल योजना के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? कथन कौन सा है? इसमें गलत कथन पूछ रहा है। देखिए, तो पहला ऑप्शन क्या कह रहा है कि इसकी शुरुआत गया, बोध गया, नालंदा और राजगीर में हुआ है। नालंदा, देखिए, यह गया, बोध गया, नालंदा में हुआ है, सॉरी, बो, गया, बोध गया और राजगीर में हुआ है, नालंदा में नहीं हुआ है, इसीलिए यह ऑप्शन आपका कट जाएगा। पहला ऑप्शन आपका यहाँ पे गलत हो जाएगा, इसलिए आपका आंसर आपका ए सही होगा इसमें। बाकी ऑप्शन बी, सी, डी तीनों सही है, पहला ही ऑप्शन आपका गलत था। तो गया, बोध गया और राजगीर, तीन जो फर्स्ट फेज हो रहा है उसमें तीन जगह को इसमें लिस्ट किया गया है। ठीक है, चलिए देखिए यहाँ पे डिटेल में लिखा हुआ है, एक बार थोड़ा सा पढ़ लेंगे, यह इंपॉर्टेंट है आपके लिए। एक सौ इक्यावन किलोमीटर लंबा पाइपलाइन बनाया जा रहा है, 135 लीटर शुद्ध पेयजल यह प्रदान करेगा। और इस शहर जगह कौन सा है? राजगीर, गया और बोध गया। ठीक है, देखिए उड़नछू के लिए साहित्य अकादमी बाल साहित्य पुरस्कार 2022 में किसको दी, 2022 किसको दिया गया? उड़नछू के लिए दिया गया डॉक्टर वीरेंद्र झा को। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखेंगे। उड़नछू के लिए किसे साहित्य अकादमी बाल साहित्य पुरस्कार दिया गया? वीरेंद्र झा को दिया गया है। वीरेंद्र झा कहाँ के रहने वाले हैं? यहाँ पे देख लेंगे, मधुबनी जिला के रहने वाले हैं, दुल्लीपट्टी गांव का। ये सब गांव नहीं पूछेगा, लेकिन मधुबनी जिला के हैं। अक्टूबर को संपन्न हुए 36वें राष्ट्रीय खेल 2022 में बिहार ने कितने पदक जीते? ये तो कई बार टेस्ट में पूछा गया है। 2 पदक बिहार जीतता है। ठीक है, Mission 60 started in Bihar is related to which sector. Mission 60 जो लॉन्च किया गया है यह किस सेक्टर से रिलेटेड है, यह एग्जाम में पूछा जा सकता है। देखिए यह जो है हेल्थ से रिलेटेड है, हेल्थ से रिलेटेड है तो हेल्थ तो कोई ऑप्शन में है नहीं, तो इसका आंसर हो जाएगा ई। ठीक है, मिशन 60 आपका हेल्थ से रिलेटेड है। और देखिए इसमें होगा क्या, बिहार के सभी जिला अस्पतालों को इस साल 15 नवंबर तक दिन में 2 बार out payment, out patient department OPD जो होता है सेवाएं देनी होगी। मतलब जो मिशन 60 में कह रहा है कि जो भी जिला अस्पताल हैं, हर डिस्ट्रिक्ट में एक हॉस्पिटल होता है जो सबसे बढ़िया होता है, उसमें ये ओपीडी सेवा देने का मतलब एक सीधा तौर पे आप कहें तो हेल्थ सिस्टम को बेहतर करने का यह प्रोग्राम है मिशन 60। ठीक है, इसका टारगेट है 15 नवंबर तक रखा गया है कि इस काम को हमें कर लेना है। ठीक है, बाकी थोड़ा सा डिटेल में यहाँ पे देख रहे हैं, वही सब हेल्थ से रिलेटेड है। तो आपसे एग्जाम में यही पूछा जा सकता है मिशन 60 किससे रिलेटेड है, हेल्थ सेक्टर से है। ठीक है, मिशन गति शक्ति के तहत अदानी समूह कहाँ पर एक कार्गो टर्मिनल का निर्माण करेगा? ये आपका है मुजफ्फरपुर समस्तीपुर रेलवे स्टेशन। अदानी समूह यहाँ पे एक कार्गो टर्मिनल बना रहा है, कहाँ पे? मुजफ्फरपुर समस्तीपुर रेलवे स्टेशन पे। बिहार में अब तक का पहला अस्थायी ट्रैफिक पार्क कहाँ स्थित होगा? ये होगा आपका पटना में। पहला अस्थायी traffic park, permanent traffic park पहला है बिहार का, तो इम्पोर्टेंट है, यह होगा पटना में। ठीक है, बिहार का पहला ऑक्सीजन पार्क कहाँ बनाया जाएगा? ये होगा गोपालगंज में, ये भी इम्पोर्टेंट है, पहला है, याद रखेंगे। बिहार सरकार ने सबसे पिछड़ा वर्ग के लिए एक आयोग का गठन किया, इस आयोग के अध्यक्ष कौन है? नवीन चंद्र आर्य, हमने देख लिया था ऊपर में। हाँ, बिहार के बीभा लाल किससे संबंधित हैं, किसके लिए प्रसिद्ध है? बीभा लाल जो हैं ये चित्रकारी पेंटिंग से संबंधित है। ठीक है, इसको भी याद रखेंगे। आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा हाल ही में जारी किए गए स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 के सातवें संस्करण में पटना की रैंक क्या है? पटना की रैंक इसमें है 38। ठीक है, आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय जो एक स्वच्छ सर्वेक्षण रिपोर्ट जारी किया है, इसमें बिहार का रैंक है 38। पटना का मतलब रैंक पूछ रहा है तो 38 है। राष्ट्रीय युवा उत्सव 2023 कहाँ मनाया जा रहा है? यह मनाया जा रहा है हुबली में।
राष्ट्रीय युवा महोत्सव उत्सव 2023 हुबली में मनाया जा रहा है। आ, उसके बाद है प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन 2023 का विषय है, इसका थीम क्या है? इसका थीम है diaspora reliable partner for India progress in Amrit Kaal. ठीक है, ये अमृत काल अभी सब चीज़ों में आपको देखने को मिलेगा, बजट हो, कोई समिट हो, कोई इनिशिएटिव हो, तो आप याद रखेंगे। यही डायस्पोरा की बात हो रही है। प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? 2023 वाला कहाँ मनाया जाएगा? इंदौर में, इसको याद रखेंगे। ठीक है, तो इंदौर में मनाया जाएगा, इसका थीम यही है। अब चलिए 9 जनवरी को मनाया जाता है। ठीक है, विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है, विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है 10 जनवरी को। विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी, याद रखेंगे इसको। देखिए 9 जनवरी को मनाया जाता है प्रवासी दिवस, 25 जनवरी को मतदाता दिवस, नेशनल वोटर्स डे, 4 जनवरी को, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ब्रेल डे, फिर भी याद रखेंगे ब्रेल डे जरूरी है, विश्व ब्रेल दिवस 4 जनवरी को। हाल ही में किस राज्य ने महिलाओं के लिए क्षैतिज आरक्षण विधेयक 2022 पारित किया? कौन सा राज्य है? यह किया है Uttarakhand. Uttarakhand horizontal reservation launch किया है 2022, पूछा जा सकता है, इसको याद रखेंगे। X B B one point five was recently in the news, it is a, यह क्या है? X B B one point five यह क्या है? यह कोविड का एक वेरिएंट है। ठीक है, तो आप इसको याद रखेंगे, कोविड का एक वेरिएंट है X B B one point five.